नमस्कार किसान भायो, स्वागत है हमारे चैनल फार्मिंग टीम में तो आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे अनार की खेती की गई है जो की काफी बड़े एरिया में है अगर हम अनार की क्लाइमेट का बात करें जलवायू तो यह उपोष्ण जलवायू का है ऐसे यहाँ पे हम लोग अनार की जो खेती करते हैं वो बाकी ट्रॉपिकल सब्रॉपिकल दोनों में कर सकते हैं लेकिन अच्छा प्रोडक्शन हम लोग को सब्रॉपिकल में ही मिलता है और यहाँ पे हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि हमारे अनार की पौधे में अगर अच्छा ग्रोथ नहीं होता है तो हम लोग कौन सा फटलाइजर डालें सुरू से लेके जैसे हम लोग प्लांट सोविंग करते हैं उसके बाद बहुत सारे प्रसानियां हम लोग को दिखा जाता है कि हमारे प्लांट में ग्रोथ नहीं होता है और कोई-कोई इंसेक्ट वगरा का अटैक होते रहता है तो हम लोग समय समय पे क्या डालें कि हमारा जब फ्रूट आता है तो क्रैक नहीं हो और अच्छा प्रोडक्शन आए हमारे फ्रूट में क्योंकि हम लोग जानते हैं कि अनार की खेती का जब हम प्लांट लगाते हैं तो अल्मोस्ट दो से तीन साल में इस पर फ्लावरिंग आ जाता है और फलन देने लगता है तो हम लोग जैसे बात करते हैं अगर सोविंग का तो जैसे हम लोग सोविंग करें तो अनार के पौधों में जो growth rate को बढ़ाने के लिए हम लोग जो fertilizer डालते हैं तो उस fertilizer के विशह में हम लोग अभी बात करेंगे तो सबसे best अगर हम लोग बात करें तो गोवर खाद होता है जो सरा हुआ है गोवर खाद और उसके साथ हम लोग को 250 ग्राम nitrogen और 125 ग्राम phosphorus और 125 ग्राम potassium को हम लोग को डालना परता है अनार की खेती में अनार के पौधों में प्रति पौधा ये डोज है और हम प्रति वर्ष ये डोज डालते हैं हम लोग अगर बात करें जैसे इसका डोज बढ़ाने के लिए आप हर साल इसका डोज बढ़ा सकते हैं 125 ग्राम nitrogen, 250 ग्राम phosphorus और 125 ग्राम potassium ये आपके पौधों में जरूर डालना चाहिए जिससे हमारा जो growth rate होता है अनार का वो काफी अच्छा होता है और यहां पर आप लोग देखना है एक एकर में खेती किया गया है जो की काफी बढ़ा एरिया है अगर हम लोग distance का बात करें अनार का तो 15 ग्राम हम लोग लगाते हैं अनार का और यहां पर आप लोग जो देख रहे हैं ये वराइटी जो है अनार का ये रेट भगवा है और यहां पर काफी अच्छे तरीगे से किया गया है मल्चिंग और ड्रिप के मध्यम से आप लोग के सामने ये ड्रिप दिख और इसके अंदर भी ड्रिप है और यहां पर मल्चिंग है तो हम तो एक लॉंग वीडियो लेके आएंगे इस पर जिसमें पूरा ड्रिपली कितना एक्सपेंस वगरा लगता है आपको एक एकर की खेती में कितना रेट होता है पोधा का कैसे कैजी बिखता है वो सब हम एक वीडियो में लेके आएंगे तो अगर हम लोग बात करें इसमें फ्लावरिंग का तो आपके जनकारे के लिए बता दे हम किसान भाईयों को कि जो अनार का खेती होता है उसमें तीन बार फ्लावरिंग आता है बात करें कब कब तो ये एक तो फ्लावरिंग आपका जून यह तीन समय होता है फ्लावरिंग का उसमें आपको विशेज ध्यान दिया जाता है कि हमारे पौधों में काफी इंसेक्ट का अटैक होता है तो आप कोई भी फंजी साइड मारते रहें और इंसेक्टिसाइड कोई जो सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड होता है उसको मार सकते ह जैसे आप airmida chloropid का इस्तमाल कर सकते हैं या chlorophydofos होता है उसका इस्तमाल कर सकते हैं जैसे control में रहता आपका और हम लोग बात करें एक खुराक का जो की doge होता है तो ये doge जो है वो कम से कम आपको NPK आप लोग जानते हैं तो NPK जो water soluble होता है उसको आप लोग को देना परत और इसका जो डोज होता है नपीके का वो दस दस डस आप लोग ढाल सकते हैं समय समय पर हर दो महीने पर या धाई महीने पर आप लोग को एक डोज जरू देना चाहिए जिससे आपका जो पौधा है वो अच्छा ग्रोथ करेगा तो आज के लिए बस इतना ही फिर अगले वीडियो आप लोग को पसंद आता है तो हमारे चैनल को लाइक और सस्क्राइब जरूर करें धन्यवाद